नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको TVS IQ Electric Scooter के बारे में बताने जा रहे हैं TVS Company ने हाल ही में अपने एक एक एक्टिक स्कूटर को लांच किया है जिसका नाम TVS IQ Electric Scooter है ये जानते हैं इस एक्टिक स्कूटर के बारे में बिस्ताथ से अगर आप इस चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों, TVS ने हाल ही में एक्टिक एक्टिक स्कूटर की दुनिया में करम रख लिया है आइए जानते हैं इसके इस स्कूटर के बारे में कमपनी की तरफ से इस इलेक्टिक स्कूटर में BLGC तक्निक पर आधारिक इलेक्टिक मोटर का इस्तेमाल किया गया है वहीं इसके फ्रंट में डिस्क ब्रेक तथा रियर में ड्रम ब्रेक का उप्लोग किया गया है तो मोटर पाउर की बात किया है तो 404 kW के मोटर का इस्तेमाल किया गया है इस मोटर और बैकरी की मदद से यह 145 km की रेंज सिंगल चार्ज में तैं कर पाती है वहीं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के फीचर्स की बात की जाए तो इसमें फास्ट चार्जिंग की शुदा परदान की गई है फ्रंट में आपको बूट लाइट का के साथ है सर्विस द्यू इंडिकेटर मिल जाता है इसमें घड़ी देखने की शुदा दी गई है डिजिटल इस्कूडियो मिटर दिया गया है डियारल्स दिये गए हैं फास्ट चार्जिंग की शुदा दी गई है आप अपने मोबाइल को इस इलेक्ट्रिक स्कूटर से कनेक्ट कर सकते हैं एलेडी टेल नाइट की शुदा दी गई है इसमें डिजिटल ट्रिप मिटर का इस्तिमाल किया गया है यह इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने में काफी प्रिमियम लगते हैं और चराने में भी काफी आराम दायक है टीवियस कंपनी की तरफ से लांच किये गए इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को लोगों के द्वारा काफी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है यह कहीं भी उबर कावर रास्तों पर पहाड़ी इलाकों में या तकित समतर रास्ते पर आराम से चल पाती है इसमें Eco और Sport More की सुगदा दी गई है जिसकी मदद से आप इसे कहीं पर भी चला सकते हैं इसके अलामा इसमें GPS Connectivity की भी सुगदा प्रदान की गई है इसकी मदद से आप कहीं भी आय आ जा सकते हैं Company की तरफ से इस idlycrie skooter में 40,04 kW बैटरी का उप्योग किया गया है आपको बता दें कि इसमें रिथियम आयन बैटरी के ऊप्योग किया गया है Eco Mode में यह idlyctv skooter 145 km की रेंज सिंगल चार्ज में दे पाती है आपको बता दे कि इस इलेक्टिक स्कूटर में उस Start पटन की शुधा दे गए इसके अलामा इसमें Anti-Tap Alarm System भी दिया गया है वही इस इलेक्टिक स्कूटर में और भी कई सारे प्रिमिन फिचर जैसे की Navigation Assist के साथ जी यो फैंसिंग, Call and Message Alert की शुधा, Low Battery Alert की शुधा, Stand Alert की शुधा दी गई है TV कंपनी की तरफ से लांच किये गए इस इलेक्टिक स्कूटर में कई सारे प्रिमिन फिचर्स को आइड किया गया है चलाने में काफी आरम दायक लगती है, तथा इसे हर कोई आसानी से चला सकता है इसको बार-बार चार्ज करने भी जन्जच नहीं रहती है, एक बार चार्ज करके आप लंबी दूरी तक की यात्रा कर सकते है वहीं इसके कलस की बात की जाये तो यह इलेक्टिक स्कूटर, पर्ल वाइट कलर, टाइटेनिक ग्रे, ग्लोसी, मरकरी ग्रे, ग्लोसी, कॉपर ब्रॉंज मैटी, स्टार लाइट ब्लू, मिंक ब्लू, शाइनिंग रेड, ल्यूसिड यलो, टाइटेनियम ग्रे, कॉपर ब् पसंद के हिसाब से कइना म्यूंब का चुनाओं करके इस electric scooter को भारती बाजाdriven से ह्फिट सके हैं हजाईट व इकाईआ इस electric scooter की डिक्चु की और लोग इसे काफी ज्यादा पसंद भी कर द्ह Molot आप इस electric scooter को लेना चाहते हैं तो यह आपके लिए बेश्च इसाविश हो सकती हैं एक कम बज़ट में यह electric scooter आपके electric scooter के चलाने के सपने को पूरा कर सकती है इस electric scooter के कीमत की बात की जाए तो बाइती बाजार में यह electric scooter एक लाग सतरह हजार रुपे से एक लाग 30,000 रुपे के बीच में उपलंद है यह एक सो रूम कीमत मताई जा रही है कीमत की अधिक जानकारी के लिए आप कंपनी के ओफिस्यल वेबसाइट या फिर अपने नजजी की TVS दीलर्शिप पर संपर कर सकते हैं इसी तरह की अन्य जानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल के चैनल पर पहली बार आ रहे हैं जिससे हम आपको इस चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें तो आपके पार जानकारी हैं जैबार बोस्ती रहे हैं आईक्यूव एलिक्रिक स्कूटर के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमारे साथ जरूर सेयर करें